कथा माचक सूरश पाल का राइट हैंड और हातरस कांट का मुख्यारोपी पुलिस के शिकंजे में हैं हातरस कोट ने बाबा के मुख्य सेवादार को 14 दिन के जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया है नय खिरासत में भेजा है लेकिन पुलिस देवप्रकाश मदुकर को रिमांट पर लेने की तयारी कर रही है सुमवार या फिर मंगलवार को पुलिस रिमांट के लिए दोबारा अप्रिकेशन लगाएगी और ऐसा इसलिए क्योंकि पुलिस की रडार पर अब सूरश पाल का पूरा रहस्मई संसार है पुलिस सूरश पाल के सचंगों के फंडिंग के सोर्स से लेकर उसके पॉलिटिकल कनेक्शन के नेटवर्क को खंगाल रही है पुलिस देवप्रकाश से फर्स राउंड की पूछताच कर चुकी है और अब सेकंड राउंड के सवालों के लिस्ट भी तयार हो चुकी है देवप्रकाश ने पुलिस को अब तक क्या बताया आगे क्या सवाल पूछे जाएंगे डिटेल रिपोर्ट देखिए बदोगर जिया किया हुआ कि या हुआ है कितनी वार पहना आया ना इसर्था है भाख बदाईये बदाईया मत ग्रादी बाबा का देव पकड़ा गया अब देव बोलेगा बाबा के सारे राज खूलेगा हातरस में भगदल कैसे मची? असी हजार की पर्मीशन तो फिर धाईलाक की भीड कैसे जुटी? हातरस में भगदल किस ने मचा ली? हातरस में भगतों पर डंडा चलाने का ओडर किस ने दिया? हादसे के वक्त बाबा कहां था अब सारे सवालों के जवाब मिलने वाले हैं अब हात्रस कांड का सच भी सामने आएगा बाबा का अतलिस्म भी तूटेगा और सूरजपाल के रहसमी संसार से परदा भी उठेगा क्योंकि बाबा का चीफ कमांडर अब स्टेफ के शिकंजे में हैं देव का पूरा नाम है देव प्रकाश मधुकर देव प्रकाश सूरजपाल का मुख्छ से वादार है हात्रस के सच्संग का मुख्छ आयوجन करता और प्रभारी है हातरस में जो आयजुकों की सूची बाबा की सचसंग कमिटी ने लगाई थी उस लिस्ट में भी पहले नमबर पर इंजीनियर देव प्रकाश वदुगर का ही नाम था पुलिस की F.I.R. में देव प्रकाश ही मुख्यारों भी था इसी देव प्रकाश की पुलिस को कई दिरों से तराश थी और इसी देव प्रकाश पर एक लाख का इनाम था अब S.T.F. हातरस कांड से लेकर बाबा के सौ करोड के सामराज्य की कडियां जोड रही है देव प्रकाश मुख्यारों से पहले राउंड की पुछताच हो चुकी है गिरफतारी के बाद पुलिस ने सीक्रिट लोकेशन पर पुछताच की इस पुछताच में यूपी पुलिस के एडी जी के रैंक अधिकारी भी शामिल थे पुलिस का फोकस पहले सथसंग की फंडिंग पर है लेकिन मदुकर पुलिस के सवालों का सीधा जवाब नहीं दे रहा है वो खुद को बार-बार भावा का सेवादार बता रहा है जान बूच कर बातों को घुमा रहा है दिल्ली नजब गड़ से पुलिस अक्षन के बाद गिरफतार कर रहा है जिसके खिलाब भी साक्ष बिलेंगे उसमें पुष्टाष में बताया है कि कहीं ना कहीं किसी राजनीतिक दल द्वारा इंको पोशित किया जा रहा है और बाकी बैंक अक्री सवाल फंडिंग का बता दीजिए फंडिंग का रेजर था यह अभी इसमें हम लोग इसमें फंडिंग बता रहे हैं कि लोगों को द्वारा इनमें डोनेशन होता था और इनके द्वारा जो डोनेशन की परचिया है वो मांगी जा रही है कि अपने साक्ष के संकलन में यह बताएंगे कि यह पैसा जो रेज कर रहा है फंड रेजर के रूप में इनकी महन भूमकती पैसा कहां से आया क्या मोनी ट्रेल थी कौन डोनर्स थे उसकी लिस्ट तयार करी जा रही है और एक यह ब्रहद विवेचना है इसमें लंबी चौड़ी टीम लगेगी हमारी रवेन्यू के ओफिशल्स भी लग रहे हैं और उसके बाद इसमें जो भी कारवाई यह वो करी जाएगी लेकिन मधुकर कि यह होश्यारी किसी काम नहीं आएगी पूष्टास से यह भी बता चला है कि विगत कुछ समय पूर कुछ राजनीतिक दलो द्वारा इनको संपर्क किया गया था फंड कठा करने के संबंद में गहराई से जाच की जा रही है कि कहीं किसी तरह के कारेकरम में इनके संसाधन कोई राजनीतिक पार्टी के द्वारा कोशित तो नहीं करे जा रहे है अब तक की पूछता से ऐसा प्रतीत हो रहा है कि कोई राजनितिक डल अपने राजनितिक वे नीजी स्वाथ के लिए इनसे जुड़ रहा है अभियोग देव प्रकाश मदुकर से जुड़े समस्त बैंक खाते चल चल संपती मनिट्रे लिक्तियादी की जाच की जारी है फरस्ट राउंड की इंटरोगेशन में पुलिस का फूकस फंडिंग बर था लेकिन अब पुलिस हातरस कांड के साथ बाबा और मदुकर की पूरी कुंडली खंगाल रही है सुरजपाल के सामराज्य की एक डिटेल जुटा रही है पुलिस ने 24 सवालों के लिस्ट रेडी की है इसमें हातरस कांड में साज़श की थूरी से लिकर फंडिंग का सोर्स और पुरस्तन इंफरमेशन शामिल है बाबा और देव प्रकाश मदुकर का कनेक्शन भी खंगाला जा रहा है पुलिस को जिन सवालों के जवाब की तलाश है उसमें पहला सवाल ये है अब तक कहां कहां सचसंग करवाया है सचसंग का बजट कितना और चंदा कितना चंदे का हिसाब किताब कौन रखता है इस बार कितना चंदा आया क्या बाबा को इस चंदे की जानकारी थी सचसंग में भगदल कैसे मची क्या सचसंग खत्म होने के बाद सिवधारों ने भीड पर लाठियां चलाई थी क्या भीड का अनुमान पहले सिथा हादसे के समय तुम कहां थे सचसंग में क्या तुम्हारे हिसाब से समाजिक तत्व थे और थे तो क्या तुमने उन्हें देखा था क्या तुम्हें भगदल के पीछे कुछ साजिश दिखती है तुम्हारे अलावात दूसरे सिवधारों क्या भूमिका रहती है क्या किसी राजनितिक दल से भी तुम्हारा वास्ता था क्या बाबा किसी राजनितिक दल के नित परिवार के साथ मौके से फरार हो गया दो जुलाई को ही दो बार देव प्रकाश की बाबा से मुबाइल पर बात हुई पुलिस से छिपते छिपाते वहातर से दिल्ली तक पहुँच गया सेफ लोकेशन पर अंडर ग्राउंड हो गया तीन जुलाई को स्टीएफ ने एफ में आने से बच्ता रहा वो तीन दिन तक अंडर ग्राउंड था पुलिस से छिपता फिर रहा था पुलिस अब मदुकर से फरारी की भी फुल डेटेल निकाल रही है पुलिस के सवालों के लिस्ट में फरारी और बाबा वाले सवाल भी है फरारी के दौरान तुम कहां छिपे थे और किस किस से मिले हादसे के बाद बाबा और तुम्हारे बीच कितनी बार बात कुई तुम्हारे साथ फरारी में और कौन था और अब वो कहां है मदुकर है उसकी दो भूमी का सामने निकल कर आई है एक तो यह कि यह एक मुखे आयोजक था और दूसरा फंड रेजर था और अब तक कितना फंड रेज किया इसने कहां कहां से लिया पूरी मनी ट्रेल जो है वो निकालने के लिए अब पॉलिस काम कर रही है साती साथ जो प्राटमेंट के अधिकारी हैं उनकी भी पूरे मामले में मदद ली जाएगी और अगर जरूरत पड़ती है तो बाबा को भी जो है हात्रस पुलिस समन कर सकती है जाच में शामिल होने के लिए मतलब ये कि अब यूपी पुलिस हात्रस के किसी भी गुनागार को छोड़ने के मूड में नहीं है वो हात्रस के हादसे के हर गुनागार को कानून के दायरे में लाने की तैयारी कर रही है देव प्रकाश मदुगर की गिरफतारी यूपी पुलिस के लिए एक बड़ी कामयाबी है इससे हात्रस कांड की पिक्चर क्लियर हो सकती है बहुत सारे सवालों के जवाब मिल सकते हैं लेकिन जितना रहस्यमई सूरचपाल जाटप का संसार है उतना ही रहस्यमई किरदार उसके राइट हैंड देव प्रकाश मदुगर का है मदुगर की इंकम और उसके लिविंग स्टेटस को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं देव प्रकाश मदुगर हात्रस का रहने वाला है सिकंद्रा मउ की न्यू कॉलनी के दिमतपुरा में उसका घर है मदुगर एटा के शीतलपुर ब्लॉक में तक्नीकी सायक के पत पर था 2010 से मदुगर सम्विदा पर 20 पंचायतों की मनरेगा का काम का आज देखता था मुख्या रूपी बनाये जाने के बाद उसे पत से हटा दिया गया है उसकी सेलरी मात्र 11 रुपे थी देव प्रकाश मदुगर की सेलरी भले ही कम थी लेकिन वो पूरी शाल शौकत के साथ जीवन जीता था उसने एटा के पैत्र गाउं से लेकर हात्रस के सिकंदराओं तक इसी सेलरी में पक्के मकान वनवा रखे है इस वक्त हम सिकंदराओं की न्यू कॉलनी में है और यहीं पर मधुकर जो मुख्या आरूपी है उसका घर है घर पर ताला लगा हुआ है उपर 2014 लिखा गया है 2014 में ये मकान बना था उसके बाद ही गाउं से शेहर शिफ्ट हुए मधुकर यहां मनरेगा विभाग में समविदा कॉंट्रेक्शिल इंप्लॉई हैं और अपने परिच में ब्रैकिट में इंजिनियर लगाते हैं यहां अगर आप देखेंगे तो उपर बाबा भोले बाबा की तस्वीर लगी है नारायन हरी की और ये मकान है ताला लटका है पूरा परिवार कोई नहीं है मधुकर को फिलहाल गिरफतार कर लिया किया है ये एकलوتा घर ऐसा नहीं है यहां जाएंगे इसमें ताला लगा हुआ है अगले घर में ताला लगा हुआ है ये वो सब बाबा के समर्थक है जिने डर लग रहा है कि कहीं जाच की आच उन तक ना जाए मदुकर के आसपास के कई घर बाबा के समर्थकों के है जनके घरों पर अभी भी ताला लटका हुआ है मदुकर ने इनी लोगों के साथ मिलकर सत्संकी तैयारी की थी हमने मदुकर के पडूसियों से भी हाट से को लिकर बात की मधुकर के बारे में आप क्या जानते हैं किस तरह का व्यावार उनका बहुर अच्छा है उनका कहां काम करते हैं तो यहां आयोजन से पहले उन्होंने लोगों को बताया था किस तरह से आयोजन की तैयारी होगी क्या पता चला तैयारी उन्होंने की है उने पता होगी हमारी तैयारी हम तो इपर काम करते हैं और उनका बहुर अच्छा है रहा भगो अच्छाches नहां पे कोई धिकत ने झुझत fewer है वह ज देकता है उन्होंने जो बुलाए बाबाबा से धीक कि माल लो कि अभी कोई कारे हम कर रहे हैं ठीक है हम कर रहे हैं तो हम जम्राइर बला रहे हैं पर हमारे पीछे कौन है इसका कोई हाथा कोई हाथा कोई हाथा हो गया तो हाथा के पीछे अब बुराई पर आ गए तो कह रहे हैं कि हाथा हुआ इसले बुराई पर आ गए और यह यहां एक के बाद एक एक दो यहां तीन और वहां चार चार घर यहां फिलहाल बंद हैं यह वो घर हैं जो बाबा सबर्थकों के हैं और इस आशंका से बंद हैं कि कहीं जाँच के डायरे में उनका नाम ना आ जाए हातरस हाथसे को लेकर यूपी सरकार सक्त है और नियाएक आयोग ने अपनी जाँच तेज कर दी है नियाएक आयोग की टीम ने हातरस में ग्राउंड जीरो पर पहुँचकर हलात का जाइजा लिया तो दूसरी तरफ पुलिस लाइन में सरकारी अधिकारियों के बयान भी तर् किया था और उसे जो है जाँच करने के लिए आदेश दिया था जिसके बाद अब वो जूडिशल कमिशन जो है वो पुलिस लाइन के अंदर पहुँच चुका है आप देखें कि यहाँ पर जो आपको पुलिस का बंदोबस्त भी आपको दिखाई दे रहा होगा दरसल तमा कमिशन की जो पूरी सदसे हैं वो पहुचे हुए हैं और एक-एक अधिकारी के जो है स्टेट्मेंट रिकॉर्ड किये जा रहे हैं उनसे पूरी पूछताच की जा रही है जाँच कमिशन ने जो है अब जाँच का जिम्मा संभाल लिया है यूपी सरकार ने इराबाद हाई कोट के सेवा निवरत्र नियायमूर्ती ब्रजेश कुमार श्रिवास्तफ की अध्यक्षता में तीन सदस्य टीम बनाई है जिसमें सेवा निवरत आईएस हेमंत्राव और सेवा निवरत डीजी भवेश कुमार सिंग को शामिल किया गया है एक कमिटी हात्रस कांड की जाच कर हाथसे की सिम्मेदारी तैंक करेंगी इस बात को तैंक करेंगी कि गलती प्रशासन की थी आयूजन की थी या फिर दोनों की नियाएक आयो की जाच जिन पॉइंट पर हो रही है उसे भी जान लीजिए हात्रस में जो हुआ वो धुगटना है या फिर साजश हात्रस में भगतर के पीछे की अस्ती वजह क्या है कारिकरम के आयोजुकों ने जिला प्रशासन को आयोजन की क्या जानकारी दी प्रशासन और पुलिस ने भीड को नियंतरत करने के लिए क्या कदम उठाए भविश्य में इस प्रकार की घटनाओं को कैसे रोका जा सकता है मतलब ये की हात्रस कांड का काउंडाउन शुरू हो चुका है हात्रस की गुत्ती अब जल्दी सुलच जाएगी और गुनागार को उसके अ इंजाम तक पहुंचाया जाएगा